हेलो गाइस, स्वागत है एक नई वीडियो में। आज इस वीडियो में हम बताएंगे जब आप दूसरी state से गाड़ी खरीदते हैं तो उसका नंबर अपनी state का करवाने के लिए आपको क्या क्या Document लगेंगे, कितना समय लगता है नंबर change कराने पर और कहाँ से नंबर change होगा, तो उस पर कितना खर्च आएगा नंबर change कराने पर, तो उसके बारे में बताएंगे। तो जो भाई चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। चलो वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले भी आप गाड़ी खरीदने से पहले उसका इंश्योरेंस पोल्यूशन होना इंपॉर्टेंट है। उसके बिना आपकी गाड़ी आपके नाम पर नहीं होगी, ना आपका नंबर change होगा। तो जिस डीलर से आप गाड़ी खरीदते हैं उसको बोलिए भाई इंश्योरेंस पोल्यूशन करवा के दे, तो नहीं तो भैया अपने खर्चे पर आपको इंश्योरेंस पोल्यूशन करवाना पड़ेगा, उसके बिना गाड़ी ना नहीं होगी। तो सबसे पहले भाई आपको एक एनओसी कटवानी पड़ेगी। जब आपने गाड़ी खरीद ली तो इस तरह की भी एनओसी होती है, इसमें गाड़ी के बारे में डिटेल दी होती है और आपने कितनी तारीख को एनओसी कटवाई उसके डेट मेंशन की होती है। तो आप जिस ज़िले के रह, रहने वाले हैं उस ज़िले की एनओसी कटेगी आपकी, और जिस बंदे के नाम पर गाड़ी करवानी है उस उसके Document लगेंगे, तो उस बंदे का नाम होगा इस पर। तो सबसे पहले भाई एक आपको एनओसी कटवानी पड़ेगी। तो जिस बंदे से आप गाड़ी खरीदेंगे, जहाँ जिस डीलर से खरीदेंगे, तो आपको एनओसी कटवा कर देगा। तो उसके बाद भाई आपको एक अट्ठाई और उनतीस तीस नंबर का फॉर्म लगेंगे, तीन फॉर्म। अब तो मेरे पास नहीं है, मैं लगा चुका हूँ उसको। अट्ठाई, उनतीस और तीस नंबर के भाई तीन फॉर्म एनओ के साथ लगेंगे। जिस बंदे के नाम पर गाड़ी है उसकी तीन चार फ़ोटो, उसके आईडी प्रूफ, दो आईडी प्रूफ और गाड़ी की आरसी की फ़ोटो कॉपी होनी ज़रूरी है। तो आपका सभी Document आपके पूरे हो जाएंगे। आपकी एनओसी, अट्ठाई उनतीस तीस नंबर का फॉर्म, इंश्योरेंस पोल्यूशन, गाड़ी की आरसी, आरसी की फ़ोटो कॉपी, जिस बंदे के नाम पर गाड़ी है उसके दो आईडी प्रूफ, उसकी तीन चार फ़ोटो। तो उसके बाद हम आगे का क्या प्रोसेस होगा गाड़ी का नंबर change करवाने का तो बताएंगे। तो आप जिस ज़िले के रहने वाले हैं उस ज़िले के आरटीओ ऑफिस में जाइए, वहाँ पर अपने सभी Document सबमिट करवा दीजिए। तो आपको बताएंगे भी कितने टाइम तक आपके आपका नंबर change हो जाएगा और उसमें क्या क्या खर्च लगेगा, तो आपको सभी खर्च बता देंगे। मुझे कितना टाइम लगा और मेरी गाड़ी पर कितना खर्चा है नंबर change करवाने पर मैं बता देता हूँ। जिस बंदे के नाम आप गाड़ी करवाना चाहते हैं उसके दो आईडी प्रूफ और उसकी दो तीन फ़ोटो नाल Document के लगेंगी। तो जब आप Document सबमिट करवाएंगे तो उसकी आईडी प्रूफ और दो तीन फ़ोटो ज़रूर सबमिट करवाएं। तो यह बताऊंगा मुझे कितना टाइम लगा था अपनी गाड़ी का नंबर change करवाने पर। तो जब मैंने भाई अपने सभी Document सबमिट करवा दिए तो मेरा भाई पंद्रह से बीस दिनों में मुझे एक मैसेज आ गया था मेरे नंबर का। आपको पहले मैसेज आएगा आपका क्या नंबर change हुआ है, आपकी state का पूरा नंबर भाई आपके फ़ोन के मैसेज पर आ जाएगा। तो उसके बाद आपको भाई टाइम देंगे आपकी नंबर प्लेट का। तो आपको का उसके बाद आप एक वीक के बाद वही आपको कॉल आएगी तो उसमें भी आपकी नंबर प्लेट चेंज हो जाएगी। नंबर प्लेट आपकी जो सरकारी नंबर प्लेट होती है इंडिया की, वो लगेगी पहले। तो उसके बाद भाई नंबर प्लेट लगने के बाद आपकी भी आरसी के लिए अप्लाई हो जाएगा। तो भाई 10 से 12 दिनों में आपकी आरसी आपके डाक रही आ जाएगी। तो भाई इस तरह की मेरी आरसी आ गई थी, न्यू बनकर, जो भी इस नंबर की आरसी आ गई थी मेरी भाई अब। तो इस तरह के भैया आपकी आरसी आ जाएगी। तो अब बताऊंगा भी मुझे गाड़ी का नंबर चेंज कराने पर कितना खर्च लगा था। तो भाई अब बात करेंगे गाड़ी के नंबर चेंज करवाने पर कितना खर्च आता है। तो खर्च भी आपकी गाड़ी के ऊपर होता है, आपकी गाड़ी कौन सा मॉडल है, कितनी आपकी गाड़ी की प्राइस है, उसके ऊपर होता है। तो उसके हिसाब से भी आपका खर्च होगा गाड़ी के। आपकी गाड़ी कम प्राइस की तो भी कम खर्चा होगा, जे आपकी गाड़ी ज़्यादा प्राइस की है तो ज़्यादा खर्चा होगा। जब आपकी गाड़ी एक हैचबैक के हैचबैक तो कम खर्चा होगा, सेडान पर थोड़ा ज़्यादा होगा, तो एसयूवी पर उससे भी ज़्यादा होगा भाई। तो भाई मुझे अपनी गाड़ी पर कितना खर्चा आया था नंबर चेंज करवाने पर, भाई मुझे चालीस हज़ार के करीब ही खर्चा आ गया था। मेरी वरना का नंबर चेंज हुआ था, चौदह का भी मॉडल है मेरी Verna S X option top model diesel में, तो मुझे इतना खर्च हुआ था भाई। तो आपकी गाड़ी इससे नीचे की गाड़ी जिस जिस भी स्विफ्ट होगी तो स्विफ्ट पर भी बीस पच्चीस हज़ार के करीब खर्च आएगा। तो आपकी गाड़ी पर डिपेंड करता है भाई आपकी गाड़ी कौन सा मॉडल है, किस प्राइस की है, तो उसके हिसाब से भाई आपका खर्च आएगा। तो जो जो भाई मैंने Document कहे हैं इस सभी कंप्लीट होने चाहिए, तो आपका गाड़ी का भी नंबर चेंज हो जाएगा। तो वीडियो भाई अच्छी लगी लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में।